Rajasthan में Sukhdev Singh Gogamedi हत्याकांड में पुलिस को बड़ी सफलता मिल गई है। आपको बता दें कि पुलिस ने इस केस में शूटर नितिन फौजी के सहपाठी रामवीर को अरेस्ट किया है। बताया जा रहा है कि रामवीर ही दोनों शूटर नितिन फौजी और रोहित राठौर को अपनी मोटरसाइकिल पर बैठाकर बगरू टोल प्लाजा से आगे रोडवेज की बस में बैठाकर वहां से फरार हो गया था। दरअसल जयपुर पुलिस कमिश्नर के police commissioner Biju George Joseph ने बताया है कि गिरफ्तार किया गया आरोपी तेईस वर्षीय रामवीर पुत्र सतवीर हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले के पिलानिया थाना इलाके के सुरेती गांव का रहने वाला है। वह हमलावर नितिन फौजी का सहपाठी रहा है और दोनों के गांव आसपास ही हैं। दोनों अच्छे दोस्त हैं। वहीं इस पूरे मामले पर additional police commissioner Kailash Bishnoi ने बताया है कि हमलावर नितिन फौजी के जयपुर में ठहरने का इंतजाम रामवीर ने ही किया था। पहली बार होटल में रुकवाया और दूसरी बार अपने परिचित के यहाँ रुकवाया। दोनों हमलावर Sukhdev Singh Gogamedi पर गोलियां बरसाने के बाद फरार हो गए थे और फरार होने में भी रामवीर ने मदद की थी। हमलावर पहले स्कूटी छीनकर डीसीएम तक भागे, फिर ऑटो से हीरापुरा चौराहे तक पहुंचे। हीरापुरा चौराहे पर उन्हें रामवीर सिंह मिला। रामवीर ने राहुल राठौर और नितिन फौजी को अपनी मोटरसाइकिल पर बैठाया और बगरू टोल प्लाजा से आगे तक ले गया। वहां से नागौर डिपो की रोडवेज बस में बैठाकर फरार कराया। पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार आरोपी रामवीर और नितिन फौजी महेंद्रगढ़ के आरपीएस सीनियर सेकेंडरी स्कूल में बारहवीं कक्षा में साथ पढ़ते थे। बाद में नितिन फौजी की फौज में नौकरी लग गई और वर्ष 2017 में रामवीर स्नातक की पढ़ाई के लिए जयपुर आ गया। रामवीर ने जयपुर के मानसरोवर स्थित सेंट विल्फ्रेड कॉलेज से बीएससी किया। बाद में कालवाड़ रोड स्थित विवेक कॉलेज से एमएससी किया। एमएससी के एग्जाम खत्म होने के बाद अप्रैल 2023 में वह अपने महेंद्रगढ़ चला गया। आपको बता दें कि 5 दिसंबर को Sukhdev Singh Gogamedi पर दो शूटर्स नितिन फौजी और रोहित राठौड़ ने श्यामनगर स्थित उनके आवास पर अंधाधुंध फायरिंग की, जिसमें उनकी जान चली गई थी। वहीं अब पहली गिरफ्तारी में आरोपी रामवीर को उसके घर से अरेस्ट कर लिया गया है। अब आगे देखना होगा कि इस केस में बाकी आरोपियों की कब गिरफ्तारी होती है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए inkhabar के साथ।